तो में आचका हूँ इंचफ्स उनिवर्सिटी काईरो और आप जानते हैं कि अब बास्या में जो की यहां का बिलकुल हार्ट अद सिटी है यहां पर इंशाम्स उनिवर्सिटी करीब 60 साल पुरानी उनिवर्सिटी जिसके अंदर आज करीब मेडिकल में 6000 के असपा स्टूडेंट्स पढ़ते हैं और यहां पर विशाल लाइबरी सीरीज ऑफ हॉस्पिटल आप देख सकते हैं पूरे वहां तक जो आपको हॉस्पिटल दिखाई दे रहे हैं सीरीज ऑफ हॉस्पिटल और यह एक सियासी मस्जिद अलनुरी जो आप मेरे सामने देख पा रहे हैं तो हम लोग इस बार अपडेट लेने आये थे हमने आगे वाइस जीन से जानने की कोशिच की क्या फीज बढ़ी है लेकिन अभी तक मिनिस्ट्री से कोई अपडेट नहीं आया फीज बढ़ने के बारे में हालांकि अभी भी हमारे सुक्रों से हमारे को जानकारी मिलीगी फीज बढ़ चुकी है लेकिन पूरा अपडेट यूनिवर्सिट्टी के पास भी अभी इस बारे में कुछ है नहीं इसके अलावा कुछ सीच अभी हाली होंगी क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स ने जो नॉमिनेशन लेटर इशू कराया था पर नॉमिनेशन लेटर इशू कराने के बाद अब तक भी अपने फीस और डॉक्मेंट सब्मिट नहीं कर पाएं और इसकी वाई से पॉसिबि पर मैं हूँ इंचहांस यूपर स्टी में और करेंट ये 2023-24 का सेशन की अडिमिशन्स चालू हो चुके रिखके इंचहांस यूवरस्टी में सिर्फ चालू नहीं हो यह एक गायनिक वाला हॉस्पिटल है और इसके पीछे सीरीज ओफ हॉस्पिटल्स हैं करीब आठ हॉस्पिटल्स इस एरिया में आपको इंचम्स कॉलेज के मिलेंगे यह कॉलेज काफी पूराना कॉलेज है और बहुत ही रेपीटेड है मिडल इस से चालीस से जादा अलला कंट्री से इंडिया निपाल मलेशिया बंगला देश जैसे चालीस से जादा देशों से यहां पर स्टूडेंट्स परने के लिए आते हैं मेरे पीछे यहां पर है सब्सक्राइब मस्जिद है और पीछे वो जो आप देख रहे हैं उस साइड पूरे लेक्चर थेयर्टर्स ओडिटोरियम और क्लासे हैं और आप इस साइड देखिए मेरे बिल्कुल सामने यह जो आपको जहां पर क्रेन दिखाई दे रही है और यह पूरा दिखाई दे र यहां की एजिप्शन उनिवर्स्टी जैसे काईरो इंचम्स और फिल्हाल में हैं इंचम्स कैंपस में और दोस्तों यह नाकिसिर्फ वर्ल्ल रैंकिंग उनिवर्स्टी यहां पर मिलता है आपको बेस्ट पीनिकल एक्सपोजर जो आपको हेल्प करेगा नेक्स वण नेक्स झाल झाल